आज परवीन जी से खाने की पूछने पर बोला गया कि अपनी शक्ल जैसा कुछ बना दे। कल हमारा एकादशी का fast था, जो कि मैंने सिर्फ़ पानी वाला किया था तो आज सुबह उठते ही सबसे पहले नहाई, फिर सूर्य देवता को जल दे के आई और आज मैंने fast इस fruit से खोला। इसको काफ़ी नामों से जाना जाता है। आपके यहाँ इसको क्या कहते हैं बताना ज़रूर। खाने में ये मीठा तो बहुत था, लेकिन इसमें एडिबल पार्ट से ज़्यादा तो बीज थे। इन बीजों को देखकर मेरे मन में एक आइडिया आया और हम इनको लेकर चल दिए park की तरफ़। रास्ते में गाय को रोटी खिलाई, कबूतरों को दाना डाला और फिर इन नन्ही चीटियों को भी भोजन कराने के बाद इन बीजों को यहीं park में कहीं दबा दिया। क्या पता किस्मत से ये उगाए, चेक करेंगे कुछ दिन बाद। फिर हमने वहीं park में बैठकर थोड़ी देर धूप सेकी, उसके बाद park के चार चक्कर लगा के हम घर आ गए। घर आके परवीन जी से खाने की पूछी तो बोले, अपनी शक्ल जैसा कुछ बना दे। मैंने तैयारी शुरू कर दी। परवीन जी ने बहुत मस्त मेथी को कट किया, बिल्कुल बारीक बारीक। अब ट्रायंगल शेप का तो मेरा फेस है नहीं तो मैंने बनाई गोल गोल मेथी के परांठे, अचार और गर्मा गर्म चाय के साथ। परवीन जी बोले, सही में तूने तेरी शक्ल जैसे ही बनाए हैं, लेकिन मैंने तो अपने ट्रायंगल शेप के बनाए, यमी बने थे बहुत।